रूस में, सर्दी के मौसम में, टेंपरेचर कितना ही माइनस में नीचे क्योंने चला जाए। भारत रूस की दोस्ती हमेशा प्लस में रही है गर्म जोशी बरी रही है। हमारे रिस्तों की दर्ता अनेक बार परखी गई है और हर बार हमारी दोस्ती बहुत मजबुत होकर के उभरी है। जब हमारे स्टूडेंट्स संगर्स के बीच फसे थे, तो प्रसिजन्ट पुटीन ने हुए वापस भारत पहुंचाने में हमारी मदद की थे। मैं रूस के लोगों का, मेरे मित्र प्रसिजन्ट पुटीन का, इसके लिए भी फिर से आभार व्यक्त करता हूँ। रूस में, सर्दी के मौसम में, टेंप्रेचर कितना ही माइनस में नीचे क्योंने चला जाए। भारत रूस की दोस्ती हमेशा प्लस में रही है गर्म जोशी बरी रेका। ये रिस्ता, मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट की मजबूत नीव पर बना है। और वो गाना तो यहां के घर-घर में कभी गाया जाता था। सर पे लाल टो पी रूसी। फिर भी। फिर भी। यह गीत बले ही पुराना हो गया हो। लेकिन सेंटिमेंट्स एवर ग्रीन है। पुराने समय में श्रीमान राजकपूर, श्रीमान मिथुन्दा, ऐसे कलाकारों ने भारत और रूस की संस्रूति की दोस्ती को मजबूत किया। बारत रूस के हमारे रिस्तों को हमारे सिनेमा ने आगे बढ़ाया। और आज आप सभी भारत रूस के रिस्तों को नई उंचाई दे रहे हैं। हमारे रिस्तों की दर्टा अनेक बार पर्ठी गई है। और हर बार हमारी दोस्ती बहुत मजबुत होकर के उभरी है साथियों भारत रूस की इसी दोस्ती के लिए मैं विशेश रुप से मेरे प्रियम मित्रा प्रेजिडेंट पुटिन की लेडर स्विक्व की सराना करूंगा उन्होंने दसक, दे दसक से ज़्यादा समय तक इस पाक्रशिप को मजबुती देने के लिए शांदार काम किया है बीटे दस सालों में मैं चछठी बार रश्या आया हूँ और इन सालों में हम एक दूसरे से सत्तरा बार मिले हैं ये सारी मिटिंग ट्रस्ट और रिस्पेक्ट को बढ़ाने वाली रही है जब हमारे स्टूडेंट्स संगर्स के बीच फसे थे तो प्रसिदेंट पुटीन ने हुए वापस भारत पहुंचाने में हमारी मदद की थे मैं रूस के लोगों का मेरे मित्र प्रसिदेंट पुटीन का इसके लिए भी फिर से आभार व्यक्त करता हूँ साथियों आज बड़ी संख्या में हमारे नवजवान रश्या में पढ़ाई के लिए आते हैं मुझे बताया गया है कि यहाँ अलग-अलग राज्यों की एक्सोशेशन भी है इससे हर राज्यों के त्योहारों खानपान भाषा बोली गीत संगीत की विविदता भी यहाँ बनी रहती है आप यहाँ होली दिवाली से लेकर हर्ट और हार धुमधाम से मनाते हैं भारत के स्वतंत्रता दिवस को भी यहाँ उत्सांग और उमंग से मनाये जाता है और मैं आशा करूँगा इस बार पंदरा अगस तो और शांदार होनी चाहिए आप यहाँ यहाँ